वेल्कम बाक तो माई चैनल आज है डाइट का वेट लॉस जर्नी का डे नमबर 50 और एज यूजर मैं अपनी सुबा ले लेती हूं साथ में दवा ले लेती हूं साथ में एक तरफ चड़ा देती हूं चाय बनने के लिए यह सारे सीट्स धनिया जीरा कलॉंजी और मेथी दाना इन सब को चड़ा के मैं अपनी एक अच्छी से चाय बना लेती हूं और उसके बाद मैं लेती हूं चिया सीट बाटर जो रात में बिगो देती हूं यहां तक का रूटीन मेरा डेईली का सेम होता है किसी दिन पास्ट है या किसी दिन कोई इमर्जंसी आ गई तो शायद इस होता है अधर्वाइस मेरा मॉर्निंग रूटीन और नाइट रूटीन दोनों सेम होता है इसके बाद मैं लेती हूं बदाम जो कि यह भी रोज का है चार बदाम पांच बदाम मैं रोज लेना पसंद करती हूं इसके बाद शुरू होता है मेरे ब्रेकफस्ट कर ताइम जो क यहां मेरा आज का सिंपल सा ब्रिक पास एक शुगर फिर टी के साथ और उसके बाद लंच की बारी आती है तो मैंने करीब तीन सवा तीन बजे के करीब अपना लंच किया था यह चावल की रोटी है जो मेरी फ्रेंड ने मुझे भिजवाई थी मैंने बिल्कुल भी नहीं बनाई है और इसके साथ था बैगन का भाजा यह भी मेरी फ्रेंड के आया से आया था और कड़ी मैंने आज खुछ से बनाई अब जो कि अब आगया था तो मैं थोड़ा थोड़ा यह भी था था यह कि आपना इसके रोटी तो बने कड़ी और एक बैणन का भाजा ले ले लिया था ऐसा रहा में लांच और यह लंच काफी हैवी हो जाता है क्योंकि मैंने तीन साड़े तीन बजे के करीब किया था तो आज शायद मैं अपना डिनर स्किप करूंगे देखेगा जरू कि मैं डिनर में आज अपने क्या ले रही हूं और इस बीच मैं लड़ू की प्रिप्रेशन कर रही थी मैंने लड़ू बनाया है तीसी के आप जरूर वीडियो देखेगा बहुत है और गर्ल्स के लिए तो य लड़ी है क्योंकि इसमें रागी डला होगा अभी मैं रेसिपी जल्दी इसके आपके साथ शेयर करूंगी और लंच मेरा काफी टैम्टिंग था यह मेरा फेवरेट फूड है कड़ी चावल सलाग और यह जिस लड़ू की मैं बात करी ती यह रहा वो लड़ू जल्दी इस सौटे वेजटेबल थोड़ा साथ डाल लेती हूं इसको चीट बोली जे जो भी बोली जे मुझे एकदम बॉइल वेजटेबल का स्वाध बिकार लगता है तो थोड़ा से पानी डालके मैं सारी सबजीयों को एक साथ बॉइल करती हूं और पानी सुखाने तर इसको मैं क्य काफी टेस्टी लगता है अगर मैं बिना सॉस के खाऊं तो मैं इसका आधा खाऊंगी और टेस्ट भी नहीं आता है ऐसे मैं इसको काफी ज्यादा खा लेती हूं यह देखिए बॉल भर के है और लास्ट में ले रही हो इस सब गोल की भूसी अगर आपको मेरे वीडियो और हेल्धी टिप्स के लिए जरूर पूछेगा कमेंट सेक्शन में जरूर रिप्लाइए करूंगे बाबाइगाइस टे है